Welcome friends to my YouTube channel PO guide tips and tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे finacle में हम किसी भी जो S C S senior citizen saving scheme account होते हैं, जिसको मैच्योरिटी के वन ईयर के अंदर हम उसको एक्सटेंड कर सकते हैं एज़ पर रूलिंग। तो एज़ पर रूलिंग किसी भी S C S S account को हम कैसे एक्सटेंड करें वो हम डिटेल में इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए हम finacle के सी पी ए यूज़र में लॉगिन कर लिया है। तो चलिए हम देखते हैं कैसे हम कोई भी SCSS यानी कि Senior Citizen Saving Scheme जो अकाउंट है उसको हम कैसे एक्सटेंड कर सके। SCSS account को रिन्यू करने के लिए, एक्सटेंड करने के लिए हम H T D R E N इस मेनू को यहाँ पे मेनू शॉर्टकट पे टाइप करके गो करेंगे। H T D R E N menu को हम इन्वोक करेंगे तो देखिए टर्म डिपॉजिट रिन्यूअल ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे फंक्शन पे हम रिन्यूअल आर रिन्यूअल सेलेक्ट करेंगे। फिर जिस SCSS account को हम रिन्यू करेंगे वो SCSS account का जो नंबर है वो यहाँ पे अकाउंट आईडी पे हम टाइप करके यहाँ पे गो करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सारी डिटेल्स आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए इफेक्टिव ओपन डेट जो होंगे वो जो पुराने SCSS account है उसका जो मैच्योरिटी डेट है वो रहेंगे। तो किसी भी SCSS account का मैच्योरिटी के वन ईयर के अंदर हम उसको रिन्यू कर सकते हैं। देखिए calculation over over due interest no रहेंगे, रिन्यूअल ऑप्शन प्रिंसिपल ओनली रहेंगे। एंड फिर यहाँ पे देखिए प्रिंट रिन्यूअल कन्फर्मेशन जो ऑप्शन है यहाँ पे इमीडिएट एंड लेटर दो ऑप्शन आपको मिलेंगे। यहाँ पे हम इमीडिएट सिलेक्ट सिलेक्ट करेंगे तो ये जब भी हम इसको वेरीफाई करेंगे तो इसका जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है वो एच पी आर में जनरेट हो जाएंगे एंड उसको हम प्रिंट करके कस्टमर को हैंड ओवर कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हमको फिलअप करना है। देखिए ऑटोमेटिकली सारी डिटेल्स यहाँ पे फीडेड रहेंगे जो कि थ्री इयर्स के लिए रिन्यू होंगे। फिर हम सबमिट करेंगे तो यहाँ पे एक बैक वैल्यू डेट का एक्सेप्शन आएंगे, इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे जो SCSS account है जिसका मैच्योरिटी हो चुका है एंड मैच्योरिटी के वन ईयर के अंदर हम इसको रिन्यू कर सकते हैं। तो सी पी ए यूज़र में हम इसको जो SCSS account था उसको हम रिन्यू कर लिया है, उसको सबमिट कर दिया। फिर सुपरवाइज़र में आके हमें उसको वेरीफाई करना है एंड वेरीफाई होने के बाद एच पी आर में जाके हम जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है जो रिन्यू किया है वो हम प्रिंट करेंगे। तो हम सुपरवाइज़र में आ जाता है, देख चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं, फिर हम यहाँ पे उसको वेरीफाई करते हैं। तो सुपरवाइज़र में हम सेम मेनू यहाँ पे यूज़ करेंगे एंड फिर फंक्शन कोड वेरीफाई सिलेक्ट करेंगे। जो SCSS account को हम मॉडिफाई किए हैं उस SCSS account को हम यहाँ पे वेरीफाई कर लेंगे। फिर हम जो एक्नॉलेजमेंट है उसको हम प्रिंट करके कस्टमर को हैंड ओवर करेंगे और उसको कैसे प्रिंट करते हैं एच पी आर में चलिए हम देख लेते हैं।
तो एक्नॉलेजमेंट प्रिंट करने के लिए हम एच पी आर मेनू पे आ जाएंगे। फिर यहाँ पे देखिए जो टी डी, जो T D renewal confirmation message यहाँ पे आ गया है। देखिए जो अकाउंट को हम यहाँ पे रिन्यू किया है उसके एक्नॉलेजमेंट यहाँ पे आ गया है। हम इसको प्रिंट करके कस्टमर को हैंड ओवर कर देंगे। जो कि हम जो रिन्यू हुआ है, जो Extention हुआ है SCSS अकाउंट का, उसका जो एक्नॉलेजमेंट, अ, स्लिप है उसको यहाँ पे यहाँ से हम प्रिंट कर लेंगे एंड फिर उसको हम कस्टमर को हैंड ओवर कर देंगे। तो इस प्रोसेस को फॉलो करके हम कोई भी SCSS अकाउंट को इजीली finacle में उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।